हम इस वक्त हैं देवभूमि में और हमारे साथ हैं vikramaditya singh. अ, सर, अ, वीरभद्र जी के जाने के बाद काफी लोग लेगेसी की बात कर रहे हैं और आपके ओपोनेंट्स भी ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिरकार CM चेहरा कौन होगा, और होगा या प्रतिभा जी होंगे या आप होंगे या कौन हो सकता है?
देखिए, ओपोनेंट्स को अपनी चिंता करनी चाहिए, उनको हमारे बारे में इतनी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। हमारा चेहरा कौन होगा कौन नहीं होगा वो प्रदेश की जनता तय कर लेगी और हमें जो अभी हमारी भूमिका है हमें उसके ऊपर, अपने दायित्व के ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता है। himachal pradesh की जनता को Congress पार्टी से बहुत उम्मीदें हैं। हमें पोस्ट के ऊपर, पदों के ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। हमें प्रिंसिपल्स के ऊपर, आइडियोलॉजी के ऊपर और डिलीवरी जो हमने अपनी बातें करी हैं, गारंटीज दी हैं, उनको कैसे डिलीवर करना है उसके ऊपर हमारा ध्यान
एक गारंटी उनमें से है एक लाख जॉब्स की, कहाँ से क्रिएट किए जाएंगे?
है। एक लाख नहीं है, पांच लाख है।
पांच लाख, हाँ।
पांच लाख नौकरियां हैं। उसके लिए हमने एक पैकेज, विशेष पैकेज 680 करोड़ रुपए का रखा है, जिसमें हम सरकारी क्षेत्र में, निजी क्षेत्र में रोजगार को पैदा करेंगे और सरकारी क्षेत्र में जो रिक्त पद पड़े हैं करीबन एक लाख, उन्हें तुरंत रूप से प्रदेश के अंदर भरा जाएगा। और ये सारे के सारे जो बातें हमने करी है, इनको बहुत सोच समझकर प्रदेश की जो आर्थिक परिस्थिति है उसको ध्यान में रखते हुए हमारे सरकार के ऊपर आज करीबन 65,000 करोड़ का ऋण है, all due to the inefficiency of the of the present regime, इस जिन्होंने पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का ऋण केवल पांच साल के अंदर लिया है। हम रिसोर्स मोबिलाइजेशन पे भी बात करेंगे, कैसे प्रदेश की आमदनी को आमदनी को बढ़ाना है, फजूल खर्चे कम करनी है।
ये तो मुद्दे की बात होगी, लेकिन ओल्ड पेंशन स्कीम एक बहुत बड़ा मुद्दा है। आपको लगता है ये एक, एक तरह का एकिलिस हील होगा बीजेपी के लिए, या आपको लगता है कि Congress, क्योंकि वो हमेशा कहते हैं कि Congress ने इंप्लीमेंट किया उसको, Congress ने
नहीं, Congress ने बेशक उसको प्रदेश के अंदर इंप्लीमेंट किया, मगर देश में किसने किया था? वाजपेयी साहब की, स्वर्गीय स्वर्गीय वाजपेयी साहब की एनडीए गवर्नमेंट थी जिसने इसको देश के अंदर लागू किया। उस समय के कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस ऐसे थे जिसकी वजह से Himachal was also signatory to it. हम उस चीज से भाग नहीं रहे हैं, मगर आज की परिस्थितियां प्रदेश के अंदर अलग है और आज हमने ये कमिट किया है प्रदेश के कर्मचारियों को कि इस, इसको हम himachal pradesh के अंदर इम्प्लीमेंट करेंगे। पिछले पांच साल से हम रेगुलरली इस मुद्दे को विधानसभा के अंदर उठा रहे हैं और प्रदेश के कर्मचारियों को हमने ये वादा किया है कि पहली कैबिनेट मीटिंग में जो है इसको प्रदेश के अंदर लागू किया जाएगा।
आप देख रहे हैं कि अमित शाह आ रहे हैं, योगी आदित्यनाथ आ रहे हैं, हिंदुत्व की बात हो रही है, आपको लगता है कि रेजोनेट करेगा लोगों के साथ?
बिल्कुल भी नहीं करेगा। मैं ये बात आपको कह देना चाहता हूं, himachal बिल्कुल अलग है। himachal जो है वो शक्तिपीठ है, himachal देवभूमि है। himachal में भीमा काली का मंदिर है, ज्वाला माता का मंदिर है, चामुंडा माता का मंदिर है, ऐसे सैकड़ों मंदिर himachal pradesh में है, देवी देवताओं के संस्थान himachal में है और himachal हमेशा से एक हिंदू डोमिनेटेड स्टेट रहा है जहां पे 98%, 99% हिंदूज है।
और हमें ये नहीं भूलना चाहिए, वीरभद्र सिंह सरकार पहली सरकार थी देश में जहां पर 2007 में धर्मांतरण का कानून वीरभद्र सिंह जी की सरकार लेकर आई थी। उस समय राष्ट्रीय स्वयंसेवक के संघ के अध्यक्ष और विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष ने वीरभद्र सिंह जी को लिखित रूप से धन्यवाद किया था कि राजा साहब, जो कार्य आप हमारी भाजपा शासित सर, सरकारें देश के अंदर नहीं कर पा रही, उसको आपने हिमाचल के अंदर करके दिखाया है। हम हिंदू हैं, हम प्रदेश के अंदर देवी देवताओं को मानने वाले हैं, मगर ये जो 1925 वाला हिंदुत्व है ये हिमाचल के अंदर चलने वाला नहीं है। हम यहाँ पे अपने देवी देवताओं को भी मानते हैं, मंदिरों का निर्माण भी करते हैं, मगर हम इशू बेस्ड पॉलिटिक्स के ऊपर काम करते हैं। हिमाचल के लोग पढ़े लिखे हैं, वो जानते हैं कि धर्म को और अपने कार्यों को कैसे सेग्रीगेट करना है। और यहाँ पे जो वोटिंग होगी वो बेरोजगारी के ऊपर होगी, कर्मचारियों की अनदेखी के ऊपर होगी, बागवानों किसानों की अनदेखी के ऊपर होगी। और himachal pradesh को आने वाले समय में देश का सर्वश्रेष्ठ राज्य जो हमने बनाना है उसके ऊपर ये वोटिंग होगी। और ये किसी भी तरीके से जो यहाँ पे लोगों को डाइवर्ट करने की कोशिश करी जा रही है, ये कार्ड हिमाचल में काम, कामयाब नहीं होने वाला है।
You are the young and the restless, at least represent that generation. हमने आपके सोशल मीडिया अकाउंट देखे हैं, you very active also. क्या मानते हैं कि डिजिटल कैंपेन शुरू हुआ है या आपको लगता है कि हिमाचल में ट्रेडिशनल कैंपेन ही चलता है और सोशल मीडिया पे इतनी लड़ाई नहीं है?
नहीं, there is a balance between the two और हमें बैलेंस बना के भी रखना चाहिए। I am regularly interacting with the old people, the older generation. हम उनसे जाके मिल रहे हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं, उनके पांव छू रहे हैं। But at the same time we are also resonating and interacting with the aspirational youth of the state. उनसे भी हम रेगुलरली सोशल मीडिया पे उनसे, उनसे अपना, uh, uh, अपनी व्यू पॉइंट्स भी रख रहे हैं और उनका व्यू पॉइंट भी ले रहे हैं। I believe in a two way interaction, I don't believe in one way interaction. जो भी वो अपने फीडबैक्स देते हैं, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड है, टूरिज्म रिलेटेड है, स्टेट को सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रूप से आगे ले जाने की आवश्यकता है। We heard the people of the tribal areas who had launched a campaign saying no means no for uh, hydro projects. I was the first legislator to raise this issue in the Vidhan Sabha because I understood that the youth today do not want to compromise with their ecology, with their flora and fauna, with the environment, and I raised this issue because I understand कि हमको युवाओं की आवाज़ को भी उठाना है। इसलिए I, I believe in maintaining a balance between the two. We have to take the senior people along, we have to take their blessings who are not technically, uh, technologically savvy, but at the same time we also need to connect with the youngsters, the first time voters in the state, and I am sure the perfect blend will be like single malt, and we will be able to, uh, form the government with.
क्योंकि आपने वर्ल्ड की बात की और केजरीवाल भी यहाँ पर है। आ, कितना सीरियसली लेते हैं आम आदमी पार्टी को? It is Congress versus BJP क्योंकि स्विंग स्टेट है, या आप मानते हैं कि आम आदमी पार्टी की एंट्री होगी?
आम आदमी पार्टी की एंट्री यहाँ पे नहीं होगी। उनका जो आम आदमी पार्टी का ट्रैक्टर है वो पहाड़ों से चलने की कोशिश कर रहा था, मगर फोर बाय फोर उनकी गाड़ी में था ही नहीं, तो वो वापस जो है वापस पहाड़ों से नीचे उतर चुका है। एक महीने उनका बेशक गुबार प्रदेश के अंदर रहा, मैं उस चीज़ से को मानता हूँ, first month after the Punjab victory, मगर जिस तरीके से जो सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज पंजाब के अंदर निकलनी शुरू हुई, जो खालिस्तानी मूवमेंट वहाँ पे शुरू हुआ, you must have seen it was for the first time कि himachal pradesh विधानसभा के कंपाउंड के ऊपर खालिस्तान के झंडे लगाए गए। These kind of tendencies are not tolerated in Himachal. Himachal के लोग, जैसे मैंने कहा, they are Hindu dominated. At the same time we are very nationalistic people and we will not compromise on nationalist sentiments. तो ये himachal pradesh के अंदर इस तरीके की सेपरेटिस्ट टेंडेंसीज काम करने वाली नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की जो धज्जियां पंजाब के अंदर उड़ रही है, गैंगस्टर्स से रोज जो है वो स्मगलिंग हो रही है, रोज फिरौतियां हो रही है, तो मेन कंपटीशन हमारा भाजपा के साथ है, मगर भाजपा का काम जो है इस बारी प्रदेश के कर्मचारी कर देंगे।
तो भाजपा ही है आपका कंपटीशन। एक और सेंस ऑफ कंपटीशन था जो कि टोपी के साथ हुआ करता था कि Congress वाले हरी टोपी पहनते थे और बीजेपी वाले लाल टोपी पहनते थे। एटलीस्ट हमने धूमल साहब के टाइम भी देखा और वीरभद्र जी के साथ समय भी देखा। क्या वो अब हम देख सकते हैं या काफी हद तक आपको लगता है ये टोपी वाला?
देखिए, नहीं देखिए ऐसा है, Virbhadra Singh ji used to always wear both caps, और ये, ये जो टोपी है हरी और ग्रीन, ये वैसे भी जो हमारा अर्स्टवाइल स्टेट है बुशहर, we belong from a princely family, वहाँ की ये सिग्नेचर कैप है। ये अलग बात है कि बाद में इसको थोड़ा इसका पॉलिटिसाइज हुआ और लाल टोपी जो है वो भाजपा से कहीं ना कहीं एसोसिएट होने लग गई, but that is not the case. We believe in the states जो है विभिन्नता, जो हमारा प्लूरलिज्म है उसमें हम विश्वास रखते हैं। We believe in taking everybody along, and मैं खुद समय समय पर लाल टोपी भी पहनता हूँ, हरी टोपी भी पहनता हूँ, and I for this I want to give due compliments to the chief minister also. Jairam ji has done a good job कि उन्होंने himachal में ये जो टोपी का रिवाज है उसको ख़त्म करने में उनका भी एक अच्छा योगदान रहा है। See, we must we must appreciate if something good has been done by our detractors also, है ना। हमको हर चीज़ में क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए। If something good has been done we should appreciate it. And बेशक हम आइडियोलॉजिकली डिफरेंट है, we will continue to criticise the government on issues where they have not been able to deliver.
आप इतनी अच्छी बातें कर रहे हैं तो उनको आप ऑपोजिशन में देखना चाहते हैं कि
नहीं, ऑपोजिशन में देखेंगे, ऑपोजिशन में देखेंगे, मगर अगर कोई अच्छा कार्य एक दो किया है तो मैं उसमें उनको अप्रिशिएट करने में भी पीछे नहीं हटता हूँ। I believe in calling a spade a spade.
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया विक्रमादित्य। और देखना होगा क्योंकि सेंट स्टीफन से भी पढ़े हैं और सोशल मीडिया में भी काफी एक्टिव हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ये लड़ाई जमीनी लड़ाई है, यहाँ पे लड़ी जा रही है और काफी हद तक कांटे की टक्कर है भाजपा और Congress के बीच में। फिलहाल विक्रमादित्य कह रहे हैं कि वो काफी कॉन्फिडेंट है जीत के बारे में। कैमरा पर्सन गिरीश के साथ कमलजीत संधू, शिमला, aaj Tak.